Hi everyone, welcome back to my YouTube channel ABC Gyan. Guys, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वार्षिक परीक्षा 2022 का कक्षा नौ का गणित का पेपर। ठीक है, तो चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये पेपर है आपका कक्षा नौ का गणित का पेपर है, मैथ का पेपर है। ठीक है, और वार्षिक परीक्षा annual exam 2022 का पेपर है। ये पेपर का पूर्णांक है सत्तर नंबर, पेपर का टाइम है तीन घंटा। ठीक है, और यहाँ से आपका पहला क्वेश्चन स्टार्ट है, पहले का क्या, ठीक है, पहले का क्या ये रहा आपका। प्रत्येक परिमेय संख्या है, आपका पहला ऑप्शन है एक प्राकृतिक संख्या, सेकंड ऑप्शन है एक पूर्णांक, थर्ड ऑप्शन है एक वास्तविक संख्या, फोर्थ ऑप्शन है एक पूर्ण संख्या। प्रत्येक परिमेय संख्या जो है वो क्या है ये आपको बताना है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, एक वास्तविक संख्या। प्रत्येक परिमेय संख्या जो है वो एक वास्तविक संख्या है। ठीक है, आगे देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। अर्धवृत्त में बना कोण होता है, आपका पहला ऑप्शन है नब्बे डिग्री, सेकंड ऑप्शन है अस्सी डिग्री, थर्ड ऑप्शन है साठ डिग्री, फोर्थ ऑप्शन है एक सौ बीस डिग्री। अर्धवृत्त में बना कोण कितने डिग्री का होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट नाइन्टी डिग्री। ठीक है, अर्धवृत्त अर्धवृत्त में बना कोण नब्बे डिग्री का होता है। आगे देखते हैं गाइस थर्ड क्वेश्चन। यदि पी एक्स बराबर एक्स प्लस तीन और देन, ठीक है, तो P x plus P minus के एक्स बराबर है। यदि पी एक्स बराबर इतना है तो P x plus P minus x बराबर कितना होगा? ठीक है, तो इसको जो है मैं थोड़ा सा सोल्व करके आप लोगों को बता देता हूँ। ये पी एक्स है, पी एक्स की जगह आ जाएगा आपका एक्स प्लस के तीन। ठीक है, उसके बाद है आपका प्लस पी की जो पी की जो गुणा हो रही है वो हो रही है माइनस के एक्स से। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका माइनस के पी एक्स। ये वाला जो पोर्शन है पी ब्रैकेट है और माइनस के एक्स है, जब आप ब्रैकेट को हटाएंगे तो ये बनेगा आपका माइनस के पी एक्स। ठीक है, माइनस के पी एक्स का मान हो जाएगा आपका माइनस के एक्स माइनस के तीन। ठीक है, इससे ये कट जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा आपका जीरो। ऑप्शन थर्ड जो है इसमें आपका राइट आंसर है। ठीक है, जीरो। आगे है गाइज आपका, यदि एक बेलन की त्रिज्या दो गुना कर दी जाए और इसकी ऊंचाई आधी कर दी जाए तो इस इसके वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ठीक है, तो आपका पहला ऑप्शन है आधा, सेकंड ऑप्शन है दो गुना, थर्ड ऑप्शन है चार गुना, फोर्थ ऑप्शन है कोई परिवर्तन नहीं होगा। यदि किसी बेलन की त्रिज्या को दो गुना कर दिया जाए और इसकी ऊंचाई को आधा कर दिया जाए तो इसके वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका राइट आंसर है गाइस ऑप्शन फोर्थ, कोई परिवर्तन नहीं होगा। ठीक है, बेलन की आप त्रिज्या को अगर दो गुना कर रहे हैं और इसकी ऊंचाई को अगर आप आधा कर रहे हैं तो इसके क्षेत्रफल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक है, आगे है गाइस आपका, उसके बाद है यही आपका बिंदु ज़ीरो कमा माइनस के साथ कहाँ स्थित है, ये आपको बताना है, ठीक है। एक्स अक्ष पर द्वितीय चतुर्थांश में, बाई अक्ष पर चतुर्थ चतुर्थांश में, ठीक है। उसके बाद आपका देखिएगा ये त्रिभुज का क्वेश्चन है, ए बी सी में ए बी बराबर इतना, कोण भी इतना है। और उसके बाद यहाँ से स्टार्ट है आपका दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। सभी खंड करो प्रत्येक दो अंक, ठीक है। यहाँ पे चार क्वेश्चन है, चारों आपको करने हैं और प्रत्येक जो है आपका दो नंबर का है, ठीक है। आपका पहला है पच्चीस अपॉन चार एक्स स्क्वायर माइनस के बाई स्क्वायर अपॉन नौ, इसके जो है आपको फैक्टर करने हैं, गुणनखंड करने हैं, ठीक है। तो इसको जो है आप सिंपली इस टाइप से हल कर सकते हैं। पच्चीस अपॉन चार एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं पाँच अपॉन दो, ठीक है। पाँच के साथ आपको एक्स जोड़ देना है, ठीक है। यहाँ पे पच्चीस एक्स स्क्वायर है ना, तो कर सकते हैं आप इसे पाँच एक्स अपॉन दो और इसका जो है आपको वर्ग कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर माइनस का निशान लगाना है, बाई अपॉन तीन और इसका जो है आपको वर्ग कर देना है, ठीक है। आप जो है इसे वर्ग की फॉर्म में लिख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे आपका सूत्र बन जाएगा ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर, तो आप इसे एक बार जोड़ लीजिएगा, एक बार घटा लीजिएगा और वो जो है आपके फैक्टर बन जाएंगे, ठीक है। उसके बाद है गाइज आपका दूसरे का ख, बहुपद दो माइनस के बाई स्क्वायर माइनस के बाई की क्यूब प्लस दो बाई की पावर आठ की घात आपको बतानी है, ठीक है। तो इस टाइप के सवाल में जो सबसे बड़ी घात होती है वही आंसर होता है, ठीक है। तो इसकी जो घात हो जाएगी बहुपद इतने की घात हो जाएगी आठ, क्योंकि यहाँ पे जो सबसे बड़ी घात है वो है बाई की पावर आठ, तो आठ इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद एक ये है आपका समीकरण आपको हल करनी है और उसके बाद है एक्स स्क्वायर अपॉन दो बराबर दो सौ, तो यहाँ पे आपको एक्स का मान निकालना है, ठीक है। तो ये तो आप लोग सिंपली कर लेंगे, ठीक है। एक्स स्क्वायर अपॉन, ठीक है, ये जो आपका दो है इसके बटे में, ठीक है, इसकी जो गुणा कर देंगे आप दो सौ से, तो ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर बराबर दो सौ की जब दो सौ गुणा हो जाएगी तो बन जाएगा आपका चार सौ, ठीक है। एक्स स्क्वायर बराबर चार सौ, उसके बाद में आपको दोनों का वर्गमूल निकाल लेना है, ठीक है। जब एक्स स्क्वायर का वर्गमूल निकालेंगे तो हो जाएगा एक्स, चार सौ का वर्गमूल निकालेंगे आप तो हो जाएगा आपका बीस, ठीक है, तो एक्स बीस आ जाएगा। उसके बाद, ठीक है, ये आपको सिद्ध करना है तो कर सकते हैं आप लोग इसे। उसके बाद है गाइज यहाँ पे आपका, ठीक है, एक क्वेश्चन और है आपका, ये देख सकते हैं आप लोग। उसके बाद है आपका चौथा क्वेश्चन, इतने और इतने के बीच की तीन परिमेय संख्या ज्ञात करनी है आपको। उसके बाद है आपका बहुपद इतने के आपको फैक्टर करने हैं, ठीक है। इसमें जो है सिंपली आप लोग कर सकते हैं, ये जो प्रथम वाला है आपका रूट थ्री, इसकी आपको गुणा कर देनी है छः रूट थ्री से, ठीक है।
जब आप लोग इसकी गुणा करेंगे तो आएगा आपका अट्ठारह, क्योंकि रूट तीन की रूट तीन सौ होगी तो बन जाएगा आपका तीन, तीन की छः सौ होगी तो बन जाएगा आपका अट्ठारह, ठीक है। उसके बाद में आपको अट्ठारह के एक से फैक्टर करने हैं कि जोड़ने पे आ जाए आपका ग्यारह और गुणा करने पर आए आपका अट्ठारह, ठीक है। तो हो जाएंगे आपके नौ दूनी अट्ठारह, तो उससे आप सोल्व कर सकते हैं। उसके बाद आपका गेम है गाइस, यहाँ पे आपको इसका बहुलक बताना है। तो बहुलक हो जाएगा जो संख्या सबसे ज़्यादा बार है इसमें, तो वही इसका बहुलक हो जाएगा। तो इसमें जो है I think तीन है, इसमें तीन चार बार आया है, एक दो तीन चार पाँच, तो इसमें जो है तीन सबसे ज़्यादा बार आया है, ठीक है, तो तीन इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद और भी कई सारे सवाल हैं गाइस आपके, तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपका पेपर फिनिश हो जाता है। तो बस इतना ही था वीडियो में। I hope आप लोगों को पेपर अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, और चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा।